हेलो दोस्तों मैं हूँ अमित और फॉन राके नहीं वीडियो में आपका स्वागत है और दोस्तों यह है ओनर का व्यू 20 और जिसकी सबसे इंपॉरंट खासियत यह है कि इसके अंदर आपको मिलेगा 48 मेगा पिक्सल का कैमरा हां तो सबसे पहले बार कुछ ऐसा स्मार्टफोन आ रहा है जिसके अंदर मिलने वाला है 48 मेगा पिक्सल का कैमरा सेंसर और यहां पर और खुद का AI विजन मतलब AI के बिल्टी भी इसके अंदर इन बिल्ट है जिससे आपको मिलेंगे बहुत ही बहतरीन फोटोस तो यहां पर Ing 사ynn एस विटीओ में मैं नहीं सिर्फ करने वाला हूँ इस फोन की बारे में लेकिन आप से बात करनेगा कि कैसे आप अलग-अलग क्यामरा अंदर इस स्मार्टफोन से फोटो जे सकते हैं और बेटर क्यामरा क्याप्चर कर सकते हैं तो इस फीडियो के नदर हम बात करने वाले हैं स्मार्टफोन के कैमरा के बारे में सारे इंटरेस्टिंग मोड या फिर प्री इंस्टॉल्ड मोड ओप्शन्स जो आपको इसके अंदर मिल जाएंगे और कैसे आप उन सब को यूज करकर बेटर फोटो या फिर बेटर वीडियो शूट कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं पहले इनके सारे ओप्शन से सबसे पहले हम बात करते हैं यहां पर तीन सब सेक्शन से जैसे की 3D QEmoji, Effects और Backgrounds अगर हम बात करें 3D QEmoji की तो यहां पर अलग-अलग Emoji Effects आपको मिलेंगे जो 720p में रेकॉर्ड होते हैं और यहां पर अगर हम बात करें AR Effects की तो यहां पर आपको Music और GIFT क्रियेट करने का भी Option मिल जाएगा जो रेकॉर्ड होंगे 1689 के Format में यहां पर Backgrounds के अंदर आपको कुछ अलग-अलग Options मिल जाएंगे जहां पर अलग-अलग Photos और Video Shoot कर सकते हैं और जिसके बाद अगर आप देखोगे तो यहां पर आपको Fancy AR Enable Backgrounds मिल जाएंगे जिसके अंदर आप अलग-अलग Stickers और City Monuments को Include कर सकते हैं इसके बाद हम अगर बात करें तो Night Mode एक Interesting Mode है जहां पर आप बहुती बढ़िया Photos ले सकते हैं बहुती अच्छे Details के साथ और बहुती Low Light Conditions में यहां पर जैसे आप एक photo खींचते हो तो वहां पर वह multiple photos खींचेगा करीब 10 seconds के लिए और उसके बाद आपको मिल जाएगा एक Best Capture Low Light Environment में इसके बाद हम बात करते हैं Portrait Mode की जो एक Standard Mode है लेकिन यहां पर आपको अलग अलग Beauty और Bokeh के Options मिल जाएगे और जिसके अलवा आपको मिलेंगे कुछ Interesting Notable Lightening के Effects मतलब यहां पर आपको Photo Boot Effect है Stained Glass, Folding Blinds, Poop और Stage Lightening के Options भी आपको Portrait Mode के अंदर मिल जाएगे अगर हम चाहें यहां पर तो Beauty Mode को आप Enable कर सकते हो जिससे आपको Better Beauty Levels मिल सकते हैं उनको आप Control भी कर सकते हो कम ज्यादा के बीच में और Face Shapes भी आप Set कर सकते हो इन Options के अंदर इसके बाद हम बात करते है Normal Photo Mode की जो एक Standard Default Option है यहां पर Regular Photo Mode के अंदर आपको AI Scene Recognition मिल जाता है वो अलग-अलग Scenes, Scenarios को Recognize करके आपको Better Photo देदेगा यहां पर आपको AI Shopping Mode भी मिल जाता है जिसको आप किसी भी Object की तरफ पॉइंट करोगे Camera को तो आपको Amazon Services के तुरू आपको उस Product के बारे में ज्यादा Information मिल जाएगा यहां पर Huawei के High Vision Mode के अंदर आपको Products Identification आराम से हो जाते हैं जैसे यहां पर Food, Buildings और Related Links आपको मिल जाएंगे Microsoft के Search Engine के तुरू अगर हम बात करें Text Translator की तो यहां पर Additional Option Information आपको मिल जाएगा और आपको Translation Text का मिल जाएगा Real Time में QR और Barcode Scanner का भी Option मिल जाता है जिससे आप आप आराम से प्रोट्स को स्कैन कर सकते हैं और आप Capture Smiles के फीचर को यूज करकर जब आप Camera करेगा कि कोई यहां पर Smile कर रहा है तो आपको वहां पर फटाक से फोटो खींच लेगा तो यह सारे Options आपको Photo Mode के अंदर मिल जाते हैं अब चलिए हम बात करते हैं वीडियो की दोस्तों यहां पर इस फोन के अंदर आपको मिलता है 48 Megapixel का Camera जिसके अंदर आपको 4K Video Recording का Option तो मिली जाता है यहां पर आप अलग-अलग Options के भी फायदे ले सकते हैं जैसे की 4K USD का Mode है जिसके बाद आप Enable कर सकते हैं H.265 का Higher Efficiency क Storage Option जिससे Smaller Size की File बन जाएगी इसके बाद जब आप Tap करते हैं More तो यहां पर आपको काफी सारे Options मिल जाते हैं सबसे पहला Option यहां पर जो आपको मिलता है वो है Pro Mode जिसके अंदर आप जाकर अपने Camera के Options को Control कर सकते हैं जैसे कि ISO को Control कर सकते हैं Exposure को Auto White Balance यह सारे Options को आप यहां बल यहां पर Control कर सकते हैं इसके बाद अगर हम बात करें Slow Motion की तो यहां पर यह Smartphone रेकॉर्ड करेगा Slow Motion वीडियो 960fps तक इसके बाद आपको मिल जाता है Panorama और 3D Panorama का Option जिसके बाद अगर आप Control करना चाहोगी अपना Aperture तो आपको मिल जाएगा Aperture का Option जिसमें आप अपने को मिलेगा Silky Water और Star Trails अगर आप Low Light Environment में हो और काफी सारे Options को सेट करना चाहते हो तो यहां पर Pre-Defined Options से अपने कैमरा को Point कीजिए और आपको बहुत ही बहुत ही बैतरी लाइट ग्राफिटी आफिट्राफिक ट्रेल्स मिल जाएगे इसके बाद अगर हम बात करें HDR की तो य तो कोई थर्ड पार्टी आप इंशॉल करने की ज़रोत नहीं है आपके इसी फोन के तुरू आप टाइम लाप्स को भी शूट कर सकते हैं फिल्टर के अंदर आप जाओगे तो यहां पर काफी सारे अलग लग लग फिल्टर आपको मिल जाएंगे जिससे तुरू आप अप अपने लोकेशन को या फिर टाइम और डेट इन सब ऑप्शन को एनेबल करके अपने फोटो को क्रियेट या फिर क्याप्चर करके शेयर कर सकते हैं जिसके बाद अगर मैं बात करो फाइनली तो यहां पर एक ऑप्शन मिलता है डॉक्यूमेंट का जिससे आप किसी भी डॉ जाएंगे और जिसको आप यूज कर सकते हैं तो दोस्तों I hope कि यह सारे टिप्स आपके लिए यूसफुल थे यह सारे फीचर्स यूज करकर के आप प्रबली जब भी आप इस फन को खईदोगे आप क्याप्चर करोगे बहुती बढ़िया इंटरेसिंग सेल्फी इन फैक् आपकर चेक कीजिए मेरे सारे फोटोज तो यह थे सारे ओप्शन्स और फीचर्स जो आपको आपको आपके व्यूट्वेटी स्मार्फोन के क्यामरा अप्लिकेशन के अंदर मिल जाते हैं अब I really hope कि आपको यह सारे ओप्शन्स यूसफुल रहेंगा और जब यह स्मार्फ तब को हमारे अगली वीडियो में तब तक के लिए good bye